नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है star misku news में। दोस्तों, बात करने वाला हूं यूपी ट्रिपल एस सी की 22 की 22 भर्तियों के संबंध में, ठीक है। और ये मुद्दा बहुत जोरों से अब शुरू हो चुका है, बहुत हुआ इंतजार, अब होगा संग्राम। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। ये है योगी जी रोजगार दीजिए। योगी सरकार के पाँच साल में यूपी ट्रिपल एस सी में बाईस भर्तियां लंबित हैं। बाईस भर्तियों को बुरी तरह से इन्होंने फंसा के रखा है। और क्या है, पेट के फॉर्म भर दिए बीस लाख, लेकिन अभी तक दस लाख छात्र ऐसे हैं जो फॉर्म का, फॉर्म को कंप्लीट नहीं कर पाए हैं, ठीक है। और चार महीने बचे हैं आचार संहिता लगाने में, और आपने इस पेट के फॉर्म को निकाल दिया। तो इसमें छात्रों की मांग है सीधा विज्ञापन जारी करो और पैट को रद्द करो, ये मुद्दा है। और आपको बताना चाहता हूं, यूपी ट्रिपल एस सी का ये मुद्दा युवा मंच ने बहुत जोरों से उठाया है, ठीक है। और यूपी ट्रिपल एस सी की इन्हीं बाईस की बाईस भर्तियों को पूरा करने के लिए और पैट को रद्द करने के लिए या पैट के डेट की बढ़ाने के लिए युवा मंच का बहुत तगड़ा धरना होने वाला भैया कल। ये है आपका युवा मंच के द्वारा, ठीक है। कल है एक जुलाई और एक जुलाई शाम पाँच बजे दुर्गा पार्क सलोरी प्रयागराज में ये सारी मांगे रखी जाएंगी। और ये यहाँ से बिल्कुल युवा मंच का बहुत तगड़ा धरना ये आयोजित होने वाला है। और इनकी मांगे क्या हैं, देखिए, पहली मांग यूपी ट्रिपल एस सी की बाईस की बाईस भर्तियों को जल्दी पूरा किया जाए। दूसरी मांग है पैट को या तो रद्द किया जाए या जो छात्र आवेदन करने से रह गए हैं उनको भी मौका दिया जाए, मतलब पैट की तारीख बढ़ाई जाए। और क्या मांग है इनकी, जेई दो हज़ार सोलह और अठारह की परीक्षा तिथि जारी करने की मांग है। शिक्षक भर्ती हो या तकनीकी संवर्ग हो, पुलिस भर्ती समेत प्रदेश में पाँच लाख खाली पदों पर विज्ञापन भी जारी करो, ये भी मांग है। और पैट इस सत्र के लिए निलंबित करो और खाली पदों पर सीधे विज्ञापन निकालो। जी हाँ दोस्तों, अगर पैट निलंबित होता है तो इसका भी फायदा छात्रों को पूरा मिलेगा, क्योंकि पैट करने में आयोग चार पाँच महीने ले जाएगा और पैट का परिणाम घोषित करने में बहुत टाइम ले जाएगा। उससे पहले भैया भर्तियां निकाल दो और उनको चुनाव से पहले पूरा कर दो, ये छात्रों का सबसे बड़ा मुद्दा है। लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी में जो हाल बन चुका है पिछली बाईस की बाईस भर्तियों का, वो बहुत ही बुरा है। प्रदेश की सभी लंबित भर्तियों को दिसंबर तक पूरा कीजिए। जी हाँ दोस्तों, और मैं इस बात को संबंध रखता हूँ यूपी ट्रिपल एस सी से, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी एक ऐसा आयोग बन चुका है जो इस बात का सीधा संबंध रखता है। भैया बाईस की बाईस भर्तियों को दिसंबर से पहले पूरा किया जाए।
तो ये होगी सबसे बड़ी छात्रों की जीत। और इन्हीं सब बातों का मुद्दा युवा मंच ने उठाया है। और कल भैया जो भी छात्र प्रयागराज के हैं या आसपास के हैं, वो 1 जुलाई शाम 5 बजे आप दुर्गा पार्क सलोरी प्रयागराज पहुंचिए, जिससे आपको धरने में मजबूती मिले और यूपी ट्रिपल एस सी की हालत में सुधार आए। मैं बताना चाहता हूं, देखिए 2022 में तो चुनाव है भैया, ठीक है, और कुछ महीने पहले लग जाती है आचार संहिता। तो क्या आप आचार संहिता लगाने से पहले इन सारी भर्तियों को पूरा नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर छात्रों की संख्या ज़्यादा रही, धरना तगड़ा हुआ, युवा मंच पूरा साथ देगा छात्रों का, ठीक है, तो भैया ये छात्र बिल्कुल जीत कर आएंगे। और चुनावी दौर है, आपकी बात सुनी जाएगी, आप बड़ी से बड़ी संख्या में पहुंचिए, ठीक है। अगर आप छोटा भी धरना करेंगे तो छात्रों पर सरकार की नज़र बहुत जल्दी पड़ेगी, क्योंकि 2022 में चुनाव का माहौल है, इस वक्त माहौल बहुत गर्म है, ठीक है। तो यूपी ट्रिपल एस सी में सुधार आप चाहते हैं तो कल भैया 1 जुलाई को पहुंचिए, अधिक से अधिक संख्या में पहुंचिए और इन सभी छात्रों का साथ दीजिए। और आपकी 22 की 22 भर्तियों को पूरा करने के लिए छात्रों का मुद्दा बहुत जोरों से युवा मंच भी उठाएगा, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल ये खबर है, कोई और न्यूज़ होगी तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।